हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से BSc PRO CLASSES में। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और और ये भी आशा करता हूँ कि आपने जो पहली क्लास है वो ज़रूर देख ली होगी। क्यों? क्योंकि देखो आज अपन सेकंड क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं BSc 2ndyear की thermodynamics चैप्टर नंबर 6 चिरसम्मत भौतिकी classicalphysics, और यूनिट नंबर थर्ड की बात कर रहे हैं। यूनिट नंबर फोर्थ अपन ने ख़त्म कर दी है। तो पिछली क्लास में देखो बिल्कुल छोटी थी और उसमें अपन ने केवल अपन ने थोड़ा बहुत चैप्टर का बेसिक अपन ने समझा था कि चिरसम्मत भौतिकी होती क्या है, ठीक है, classicalphysics होती क्या है और किस प्रकार वहाँ पे अपन ने मैक्सवेल के बारे में बात करी और काफ़ी सारे जो साइंटिस्ट उनके बारे में बात करी। उसके बाद में हमने स्वतंत्रता चर, हमारे पास स्वतंत्रता की कोटि, ठीक है, और फ्री वेरिएबल, स्वतंत्र चर, इनके बारे में बात करी थी। और लास्ट में हमने एक रिजल्ट निकाला था, आपको पता हो तो क्या निकाला था, अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो लास्ट में हमने एक रिजल्ट निकाला था, एक फॉर्मूला जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ। देखो ये हमने फॉर्मूला निकाला था, आपको पता हो तो क्या निकाला था, ये एक फॉर्मूला था F is equal to, F is equal to three N minus का के, और मैंने कहा था ये स्वतंत्रता की कोटि अपन ज्ञात करते हैं इस प्रकार एफ, डिग्री ऑफ फ्रीडम को अपन यहाँ पे फाइंड करते हैं इस फॉर्मूले के द्वारा, F is equal to three N minus का के। और मैंने आपको समझाया था बिल्कुल शानदार तरीके से कि एफ हमारे पास स्वतंत्रता की कोटि है, एन हमारे पास क्या है, परमाणु की संख्या है, और के हमारे पास बंधों की संख्या है। तो ये फॉर्मूला मैंने आपको कल बता दिया था। और आज अपन क्या करते हैं इसी फॉर्मूले के द्वारा क्या है कि देखो ये अपने पास चैप्टर नंबर 6 है, वो 8 नंबर का है, यानी कि पूरी एक यूनिट यहाँ पे चैप्टर नंबर 6 से बनी हुई है। तो आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पे छोटे क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो यहाँ पे देखो आज अपन बात करेंगे इस फॉर्मूले के द्वारा एक परमाणु के लिए, दो परमाणु के लिए, तीन परमाणु के लिए, बहु परमाणु के लिए स्वतंत्रता की कोटि को ज्ञात करेंगे, डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइंड करेंगे, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले की सुन लो भाई। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं, आ जाओ भाई, यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं एक परमाणु के लिए मोनो एटॉमिक, ठीक है, इंग्लिश में एक परमाणु अणु के लिए, यानी कि मोनो एटॉमिक के एटम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक परमाणु के अणु के लिए बात करते हैं। तो भाई समझो किस प्रकार हम degree of find, degree of freedom find करते हैं एक परमाणु के अणु के लिए, ठीक है। तो किस प्रकार करेंगे, देखो यहाँ पे अपने पास फॉर्मूला अपन लिख देंगे F is equal to three N minus का के। अब आप जानते हो हमारे पास एक सिंगल पार्टिकल है, हमारे पास सिंगल परमाणु अणु है हमारे पास, ठीक है। तो आप देख सकते हो वहाँ पे अपने पास एन बराबर 1 होगा, ठीक है। और आपको पता है कि के बराबर जीरो होगा, के क्या है हमारे पास, बंधों की संख्या है। और आपको पता है कि यहाँ पे अगर सिंगल एटम होगा हमारे पास, वहाँ पे बंधों की संख्या जीरो होगी, ठीक है। तो हमारे पास degree of freedom F is equal to अपन बात करते हैं थ्री इंटू वन माइनस का zero, F is equal to three, किसके लिए, एक परमाणु अणु के लिए। हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो मान आया, स्वतंत्रता की कोटि का जो मान आया है वो आया हमारे पास एक, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसको थोड़ा ध्यान से समझें क्योंकि एक नंबर का सवाल अपना यहाँ से आ सकता है मोस्ट ही। क्या नाम से फॉर्मूला आपसे कोई भी पूछ सकता है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला बताइए, F is equal to three N minus का के, ठीक है। तो ये एक परमाणु के लिए हो गया। तो देखो बिल्कुल सिंपल सा है, अगर अपन द्विपरमाणु के लिए बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे द्विपरमाणु, द्विपरमाणु अणु के लिए टू एटम के लिए बात करेंगे तो यहाँ पे देखो टू एटम के लिए बात करेंगे तो आपको पता है फॉर्मूला तो आपको लिखना पड़ेगा F is equal to three N minus का के, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो यहाँ पे दो परमाणु हैं, एक ये रहा और एक ये रहा, इसको आप इस प्रकार जोड़ सकते हो, यानी कि संरचना इस प्रकार बन सकती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एन का जो मान है हमारे पास वो कितना है, दो है, नंबर ऑफ परमाणु, नंबर ऑफ एटम। और यहाँ पे के बराबर कितने हैं, बंधों की संख्या एक है हमारे पास। तो एफ इज इक्वल टू आप देख सकते हो हमारे पास कितना आ जाएगा, थ्री इंटू टू माइनस का वन, यानी कि F is equal to five आ जाएगा। यानी कि हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आ गई यहाँ पे, पाँच आ गई। किसके लिए, ये हमारे पास द्विपरमाणुक अणु के लिए आ गई, ठीक है। उसी प्रकार देखो अपन इसको ऊपर कर दें अगर थोड़ा सा, तो यहाँ पे अपन त्रिपरमाणुक अणु के लिए भी ज्ञात कर सकते हैं, तो उसके लिए भी ज्ञात कर लो भाई, तो वो भी नाराज़ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर त्रिपरमाणुक अणु के लिए बात करते हैं या बहुपरमाणु के लिए बात करते हैं, भाई अगर अपन तीन अणु के लिए बात करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे पास बहुपरमाणुक अणु हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे, सही बात है कि नहीं है, ठीक है भाई। तो त्रिपरमाणुक अणु के लिए, ठीक है, त्रिपरमाणुक अणु के लिए, या फिर यहाँ पे बोल दो आप, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख सकते हो, अगर अपन दो से ज़्यादा एटम की बात करते हैं तो आपको पता है वो बहुपरमाणुक हो जाते हैं, ठीक है, पोली, पोली एटॉमिक हो जाते हैं, पोली एटॉमिक, बहुपरमाणुक, बहुपरमाणुक, ठीक है, हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखो जब हमारे पास तीन एटम हो जाएंगे, जब हमारे पास तीन परमाणु आ जाएंगे तो आपको पता है कि यहाँ पे हमारे पास जो संरचना है हमारे पास वो यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगी। यानी कि यहाँ पे अगर अपन देखें तो दो केस बनेंगे। यहाँ पे इसको समझ ले क्या, कोई दिक्कत थोड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसको, यहाँ पे समझ लो इसको कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो देखो सबसे पहले केस की बात करते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास देखो इस प्रकार की संरचना बन जाएगी ए बी और सी। हमारे पास तीन परमाणु है ए बी सी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एन बराबर कितना है, तीन है, जबकि के बराबर कितना है, दो है। तो यहाँ पे इस, इस जगह यहाँ पे F equal to three multiply three minus का to, F is equal to कितना आ जाएगा हमारे पास, नौ में से दो गए तो सात, डिग्री ऑफ फ्रीडम आ गई सात। लेकिन केस नंबर सेकंड की बात करते हैं, ये तो अपने पास केस नंबर फर्स्ट हो गया, ये हमारे पास केस नंबर हो गया सेकंड। किसमें ये बात करते हैं अपन आ, इसमें त्रिपरमाणु कणों के लिए, बहुपरमाणु कणों के लिए, क्योंकि आप देख सकते हो अगर हमारे पास तीन परमाणु हो ना तो वहाँ पे संरचना भी उनकी बदल सकती है। स्ट्रक्चर की बात करें अपन तो वो चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो इस प्रकार भी तो स्ट्रक्चर बन सकती है, इस प्रकार बन सकती है चक्रीय संरचना, साइकिल स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे देखो अपन बात करते हैं, हमारे पास हाँ एन तो तीन ही है, लेकिन हमारे पास के बराबर तीन हो गई ना अब, है कि नहीं है, तो चेंज हो गई हमारे पास स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे अपन आराम से फाइंड कर सकते हैं। देखो एफ इज इक्वल टू कितना हो गया, थ्री इंटू थ्री माइनस का थ्री, तो हमारे पास F F is equal to nine minus का थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स। तो यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गई सिक्स हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं एफ ऑफ कितना हो गया हमारे पास, थ्री हो, सिक्स हो गया हमारे पास चक्रीय संरचना के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गई, देखो एक नंबर का या दो नंबर का सवाल अपन यहाँ से पूछा जा सकता है कि जनरली आपसे पूछ लिया जाए। अब देखो बिल्कुल क्या है कि देखो चैप्टर को है ना, बिल्कुल चैप्टर को बिल्कुल ऐसे लगने मत दो कि हमारे पास कुछ टफ चैप्टर है, ठीक है। और बिल्कुल बेसिक से चलो, एक एक चीज़ को समझते हुए चलो, आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी, ना कोई डेरिवेशन में दिक्कत आएगी, ना कोई डेफिनेशन में दिक्कत आएगी। अभी तक अपन ने क्या पढ़ा है, सिंपल अपन ने चिर समझ भौतिकी के बारे में जाना है। उसके बाद में किसी भी पार्टिकल को डिफाइन करने के लिए आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम पता होना ज़रूरी है, स्वतंत्रता की कोटि पता होना ज़रूरी है। तो वहाँ पे स्वतंत्रता कोटि को समझा, उसके बाद में वहाँ पे उसका फॉर्मूला समझ लिया अपन ने, F is equal to three N minus का के। फिर यहाँ पे देखो एक परमाणु के लिए, द्विपरमाणु के लिए, त्रिपरमाणु के लिए, बहुपरमाणु कणों के लिए अपन ने यहाँ पे फाइंड कर लिया, यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम स्वतंत्रता की कोटि अपन ने ज्ञात कर ली है, ठीक है। तो इस प्रकार आप एफ का मान ज्ञात कर सकते हो, कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से तो। अब देखो इसके बाद का जो हमारा टॉपिक है इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर सिक्स में, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसका नाम है ऊष्माधारिता, हीट कैपेसिटी। तो अपना जो सिक्स चैप्टर ना, उसका लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट पार्ट उसने घेर रखा है। कैसे? ऊष्माधारिता है, ऊष्माधारिता के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा बहुत। उसके बाद में यहाँ पे द्विपरमाणु के लिए ऊष्माधारिता, उसके अंतर्गत हमारे पास आइंस्टीन का मॉडल है, कई साइंटिस्ट हैं, द्विलोग पिट्टी मॉडल है, आइंस्टीन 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 है, डिबाई मॉडल है। तो इन वैज्ञानिकों के द्वारा ऊष्माधारिता को परिभाषित किया गया था और उन्होंने अलग अलग अवधारणा दी, अलग अलग यहाँ पे रिजल्ट निकाले, तो वहाँ पे अपन ऊष्माधारिता को समझेंगे और हीट कैपेसिटी को शानदार तरीके से समझेंगे, क्योंकि एक नम-, यहाँ पे एक सवाल चार नंबर का डेफिनेटली आता है, या फिर वो आइंस्टीन मॉडल आए, या वो डिबाई मॉडल आए, या द्विलोक पिट्टी मॉडल आए, फिर या फिर अपन द्विपरमाणु अणु के लिए ऊष्माधारिता की अपन बात करें। तो ये सब जो चीज़ें मैंने बताई आपको, अपन समझेंगे बिल्कुल एकदम शानदार तरीके से, एक एक चीज़ों को समझते हुए चलेंगे। बस आप तो साथ के साथ पढ़ते रहिए, आपका काम पढ़ना है, बाकी हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, ठीक है। तो अपन चलते हैं, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है इस चैप्टर में, उसका नाम है हीट कैपेसिटी, ऊष्माधारिता। तो सबसे पहले अपन बेस बनाते हैं किसके ऊपर, ऊष्माधारिता के ऊपर, हीट कैपेसिटी के ऊपर बेस बनाते हैं। और क्या मतलब किसी भी चीज़ को समझने के लिए आपको पता है कि आपको बेस बनाना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अपन समझते हैं ऊष्माधारिता को, हीट कैपेसिटी को। तो आइए अब हमारा अगला टॉपिक है ऊष्माधारिता की चिरसम्मत अवधारणा, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ऊष्मा हीट कैपेसिटी की जो हमारे पास क्लासिकल डेफिनेशन है, क्लासिकल अपन कह सकते हैं कि प्रॉपर्टी है, उसको अपन समझते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कई वैज्ञानिक हैं, उन्होंने ऊष्माधारिता को समझाया है, मैंने आपको बताया है। और अगर आप यहाँ पे ऊष्माधारिता से समझो तो देखो हमने ट्वेल्थ क्लास में समझा था किसको, धारिता वर्ड को पढ़ा समझा था। तो वहाँ पे हमने देखो आ, धारिता को समझा था। तो किसी भी चीज़ को धारण करने की क्षमता, क्षमता होती है हमारे पास, जो कैपेसिटी होती है उसको धारिता कहते हैं, कैपेसिटी कहते हैं। जैसे कि अपन ने वहाँ पे वोल्टेज कैपेसिटी पढ़ा था, विभव धारिता पढ़ी थी अपन ने, किसमें अपन ने, आप बात करो ट्वेल्थ क्लास के अंतर्गत। उसी प्रकार देखो यहाँ पे अपन ऊष्मा धारिता को पढ़ेंगे, यानी कि ऊष्मा को धारण करने की क्षमता को ऊष्मा धारिता कहते हैं। तो हमारे पास जो चिरसम्मत भौतिकी है उसके अंदर अंतर्गत इसको समझाया गया है और क्या कहा गया है कि ऊष्मा को धारण करने की क्षमता को ऊष्मा धारिता कहते हैं, हीट कैपेसिटी कहते हैं। ये हमारा जो चिरसम्मत अवधारणा है उसके द्वारा हम ये कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर इसकी अपन मैथमेटिकल डेफिनेशन की बात करें, गणितीय परिभाषा की बात करें, तो यदि हमारे पास देखो इसको सी से निरूपित, सी से किसे, सी से निरूपित करते हैं और सी is equal to हमारे पास क्या होता है, डी क्यू अपॉन में डी टी होता है। यानी कि समय के सापेक्ष, यानी कि आ, समय के सापेक्ष, नहीं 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 समय नहीं है यहाँ पे <laughs> बिल्कुल बिल्कुल नहीं, यहाँ पे टेम्परेचर है, यहाँ पे जो टी है वो टेम्परेचर यानी कि ताप के सापेक्ष, ताप के सापेक्ष किसी भी निकाय की ऊष्माधारिता, अगर अपन बात करें, अगर किसी भी निकाय के ताप के सापेक्ष ऊष्मा में जो परिवर्तन होगा उसको अपन क्या कहेंगे, ऊष्मा धारिता कहेंगे, और इसको अपन सी से प्रदर्शित करते हैं। ये अपना यहाँ पे ये अपना फॉर्मूला हो गया किसका, ऊष्मा धारिता का। सी से निरूपित करते हैं इसको, धारिता को, कैपेसिटी को। और किसी भी निकाय का, यानी कोई भी अपन निकाय बात करते हैं, कोई भी हमारे पास एक निकाय है उसके अंदर अपन बात करते हैं, तो हमारे पास जो उस निकाय के अंतर्गत ताप के सापेक्ष से जो परिवर्तन होगा किसमें, ऊष्मा में, उसको अपन ऊष्मा धारिता कहते हैं। ठीक है, तो फिर यहाँ पे अपन बात करते हैं कि जो हमारे पास ऊष्मा धारिता है तो वो तो हमारे पास दो प्रकार की प्राप्त होती है। एक होती है हमारे पास स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, एक होता है हमारे पास स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता। तो यहाँ पे देखो अपन इसके दो प्रकार पढ़ते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे केवल अपन फॉर्मूले पढ़ते हैं। देखो पहला जो फॉर्मूला है हमारा यहाँ और सेकंड फॉर्मूला यहाँ पे अपन पढ़ेंगे। और बाकायदा आपको मैंने जो नोट्स प्रोवाइड करवा रखे हैं ना टेलीग्राम चैनल पे, अगर आपने डाउनलोड नहीं किए तो जाके टेलीग्राम चैनल पे जाके डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे अपना जो पहला टॉपिक है वो क्या है, स्थिर दाब। स्थिर दाब पर, स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता, हीट कैपेसिटी। ठीक है भाई साहब, और यहाँ पे क्या है, स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर ऊष्मा धारिता। ठीक है, बिल्कुल मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो यहाँ पे इसका फॉर्मूला पढ़ते हैं। हमारे पास जो स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता है उसको अपन सीपी से व्यक्त करते हैं और CP equal to D Q upon में डी टी। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास स्थिर दाब है, यानी कि P हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है। ठीक है, और यहाँ पे देखो स्थिर आयतन पर, तो यहाँ पे C V equal to D Q upon में डी टी, लेकिन यहाँ पे V constant है। तो इस प्रकार अपन यहाँ पे देखो स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता को इस प्रकार व्यक्त करते हैं, C P equal to D Q upon D T, P constant है, और सी we equal to हमारे पास बात करते हैं अपन, तो D Q upon D T हमारे पास we constant है। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे क्या करते हैं अपन, आ, थोड़ी सी कैलकुलेशन करते हैं यहाँ पे इसमें, और कैलकुलेशन करके कुछ रिजल्ट निकालते हैं। देखो ध्यान से देखना क्या रिजल्ट निकालते हैं अपन। तो आपको पता होगा कि हमारे पास ऊष्मा गतिकी के नियम होते हैं, तो वहाँ पे अपन बात करें यदि ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम से, Thermodynamics का जो प्रथम नियम है ऊष्मागतिकी का, देख लेना का तो नहीं लिखा अपन ने यहाँ पे, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम। तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या कहता है हमारा, इसके बारे में पढ़ेंगे अपन बिल्कुल डिटेल से, लेकिन पढ़ेंगे कब, यूनिट नंबर फर्स्ट में। ठीक है, थोड़ा सा आप धैर्य धारण करें और यहाँ पे थोड़ा पेशेंस रखें, सभी के बारे में पढ़ेंगे। जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे अपन यहाँ पे उपयोग कर रहे हैं ना, वो सारी चीज़ें या तो अपन इसमें फर्स्ट यूनिट पढ़ेंगे, सेकंड में, और अगर कुछ ज़्यादा एडवांस ले लिया अपन ने काम में वो अपन थर्ड ईयर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, तो क्या कहता है हमारा ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, डी क्यू बराबर डी यू प्लस में डी डब्ल्यू, अर्थात अर्थात हमारे पास निकाय का, किसी भी निकाय का जो कुल ऊर्जा, किसी भी निकाय की कुल ऊर्जा D Q is equal to हमारे पास उसकी आंतरिक ऊर्जा और निकाय में किए गए कार्य के वर्क डन के बराबर होता है। ये हमारा होता है ऊष्मागतिकी या Thermodynamics का फर्स्ट लॉ। ये अपन ने भाई पढ़ा है केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में पढ़ा है यार ट्वेल्थ क्लास में। तो यहाँ पे ऊष्मागतिकी का जो प्रथम नियम क्या कहता है, डी क्यू बराबर डी यू प्लस में डी डब्ल्यू, यानी कि आ, किसी भी निकाय की आंतरिक ऊर्जा और वर्क डन क्या कहलाती है, उस निकाय की टोटल एनर्जी कहलाती है डी क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता हो, यदि आपको पता हो तो देखो डी डब्ल्यू बराबर अपन लिख देते हैं पी डॉट डी वी, यहाँ पे डी वी क्या है, आयतन है, ठीक है। यहाँ पे डी डब्ल्यू बराबर है पी डॉट डी वी हमारे पास आयतन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आप थोड़ा सा अगर यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं किसकी, देखो D Q is equal to D U plus में पी डॉट डी वी, इसको अपन समीकरण नंबर क्या नाम दे, समीकरण देखो इसको अपन एक नाम दे देते हैं यहाँ पे, ये हमारे पास स्थिर दाब और ये हमारे पास स्थिर आयतन और ये हमारे पास तीसरा फॉर्मूला यहाँ पे अपना काम में ले लेंगे, ठीक है। फिर देखो इसके बाद में अपन बात करते हैं, यदि हमारे पास यदि कोई निकाय लिया हमने, हमारे पास कोई निकाय है, ठीक है, हमारे पास कोई निकाय है और उस निकाय के अंतर्गत उस निकाय में अपन बात करें, हमारे पास V constant है, यदि यदि V constant है और आपको पता है कांस्टेंट का डेरिवेटिव कितना होता है, जीरो होता है। तो समीकरण तीन से अगर अपन देखें तो डी क्यू बराबर डी यू हो जाएगा। सही बात है कि नहीं? बिल्कुल शानदार तरीके से समझना, बिल्कुल एक एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे भाई, एक एक कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलेंगे एकदम शानदार तरीके से, ठीक है। यहाँ पे अपन एक लाइन खींच लेते हैं और अब देखना, थोड़ा सा ध्यान देखना कि अपन क्या करेंगे। अब ये क्या है, अपनी थोड़ी सी एक्स्ट्रा कैलकुलेशन कर रहे हैं क्योंकि अपन एक रिजल्ट निकालेंगे और जब अपन रिजल्ट निकालेंगे तो आपको एंड में पता चल जाएगा क्या निकालने वाले हैं। तो यहाँ पे देखना, अब थोड़ा सा ध्यान से देखने की कोशिश करना, यहाँ से करेंगे हम इसको सोल्व अपन, यहाँ से यहाँ से करो। देखो डी क्यू बराबर डी यू अपने यहाँ पे प्रूव कर दिया है, ठीक है। तो अपन देखो समीकरण अगर दो से देखें तो समीकरण दो हमारे पास ये रहा, समीकरण दो ये रहा। तो यहाँ पे अगर अपन समीकरण दो से देखें तो समीकरण दो से, तो यहाँ पे देखो C V is equal to D U upon में डी टी हो जाएगा, और अपॉन में बात करते हैं हमारे पास we constant है, तो समीकरण नंबर तीन समीकरण नंबर चार इसको अपन दे सकते हैं। यानी कि अपन आयतन का मतलब हमारे पास जो ऊष्माधारिता है किस पे, स्थिर आयतन पर, उसको अपन एनर्जी के फॉर्म में इस प्रकार लिख सकते हैं, डी यू अपॉन में डी टी, क्योंकि D Q upon D D Q is equal to D U, D U हमारे पास क्या है, आंतरिक ऊर्जा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से यहाँ पे प्रूव कर दिया है। फिर आगे चलते हैं भाई, आगे चलते हैं और हम जानते हैं, we know that, we know that, we know that हम जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, ऊष्मा, ऊष्मागतिकी नहीं, आदर्श गैस समीकरण। आदर्श गैस समीकरण क्या होता है, P V is equal to N R T होता है। लेकिन यहाँ पे अपन एन बराबर क्या है, अणुओं की संख्या, तो हमने एक अणु के लिए बात करते हैं, पी वी बराबर क्या होता है, आर टी, ठीक है, पी वी बराबर आर टी होता है। अब यहाँ पे यदि इस समीकरण का अपन टी के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं, यदि यहाँ पे अगर बात करें हमारे पास टी के सापेक्ष इसका अवकलन कर देते हैं, लेकिन, लेकिन यहाँ पे पी को रखते हैं कांस्टेंट, समझो बात को एक बार, पी रखते हैं कांस्टेंट और यहाँ पे इसका कर देते हैं डेरिवेटिव, तो P dot D V upon में D T is equal to R, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, P dot D V is equal to R dot D T आ जाएगा। समझो इस बात को, और इसको समीकरण नंबर पाँच नाम दे दो, और समीकरण पाँच से वैल्यू रख देंगे अपन कहाँ पे, समीकरण पाँच से वैल्यू रखेंगे यहाँ पे समीकरण तीन में। देखो ध्यान से, तो समीकरण तीन में मान रखने पर, तीन में मान रखने पर तो डी क्यू बराबर में डी यू प्लस में आर डॉट डी टी आ जाएगा। अब यहाँ पे समीकरण हमारे पास ये आया है ना, ये समीकरण, समीकरण तीन के बाद ये आ गया हमारे पास। यदि यहाँ पे, यहाँ दोनों तरफ अपन ने क्या करा, डी टी से भाग लगा दिया, डी टी से भाग लगा दिया, तो डी टी से भाग लगाने के बाद क्या हुआ, देखो डी क्यू अपॉन में डी टी बराबर में डी यू अपॉन में डी टी प्लस में यहाँ पे देखो D T upon D T क्या हो जाएगा, आर. लेकिन यहाँ पे अगर अपन बात करें D Q upon D T क्या है हमारे पास समीकरण एक से पी, और डी यू अपॉन में डी टी हमारे पास क्या है, we plus में आर. तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, देखना, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, C P is equal to C V plus में आर.
समझ में आया? लेकिन सुनो ध्यान से, सी पी माइनस का C V equal to R, यदि आपने बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ाई करी हो ट्वेल्थ में तो आपको ये संबंध याद आ रहा होगा केमिस्ट्री में। इसको बोलते हैं मेयर संबंध बोलते हैं इसको। तो ये थोड़ी सी कैलकुलेशन थी, इसलिए एग्जाम में कई बार यहाँ से पूछ लिया जाता है मेयर संबंध को परिभाषित करो और डिफाइन करो, तो यहाँ से आपको मेयर संबंध निकाल देना है। ठीक है, छोटी सी कैलकुलेशन थी बिल्कुल यार, बिल्कुल सिंपल था। क्या करा अपन ने, कुछ भी नहीं किया भाई। देखो हमने क्या समझा, हमने समझा यहाँ पे ऊपर चले थोड़ा सा ऊपर चलते हैं तो हमने समझा यहाँ पे थोड़ा सा ऊष्माधारिता की क्लासिकल जो हमारे पास डेफिनेशन है, क्लासिकल जो प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो उसको समझा अपन ने, ठीक है। और क्लासिकल पोस्टुलेट कह सकते हैं इसको, अवधारणा कह सकते हैं, पोस्टुलेट कह सकते हैं इंग्लिश में। तो क्या है हमारे पास यहाँ पे, किसी भी निकाय की, किसी भी निकाय की अपन बात करते हैं, वहाँ पे यदि टेम्परेचर में, टेम्परेचर के सापेक्ष, टेम्परेचर के सापेक्ष यदि ऊष्मा में परिवर्तन होता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, ऊष्मा धारिता कहते हैं। और यदि अपन जनरली बात करें तो किसी भी निकाय के द्वारा ऊष्मा को धारण करने की क्षमता को ऊष्मा धारिता कहते हैं, हीट कैपेसिटी कहते हैं। बिल्कुल शानदार तरीके से समझ में आना चाहिए भाई। उसके बाद में हमने क्या कहा कि हमारे पास दो प्रकार की क्या होती हैं, ऊष्मा धारिता होती है। एक तो होता है स्थिर दाब, एक होता है स्थिर आयतन पर। स्थिर दाब पर सी पी बराबर डी क्यू पर डी टी और स्थिर आयतन पर सी वी बराबर डी क्यू पर डी टी। ये हमारे पास समीकरण एक, समीकरण नंबर दो नाम दे दिया। उसके बाद हमने क्या कहा कि हम जानते हैं ऊष्मा गतिकी का जो प्रथम नियम होता है वो क्या होता है कि किसी भी निकाय की कुल ऊर्जा उसकी आंतरिक ऊर्जा और किए गए कार्य वर्क डन के बराबर होता है। जी भाई। उसके बाद हमने क्या कहा कि डी डब्ल्यू का मान जो पी डॉट डी वी होता है, अर्थात यहाँ पे वी क्या है, आयतन है, पी हमारे पास क्या है, संवेग है, तो पी डॉट डी वी हो जाएगा। ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे क्या करा हमने, D Q equal to D U plus में पी डॉट डी वी आ जाएगा। यहाँ पे पी क्या है हमारे पास, प्रेशर है, मोमेंटम नहीं है यहाँ पे, पी हमारे पास प्रेशर है, दाब है यहाँ पे। अभी मैंने गलती से कह दिया यहाँ पे कि पी हमारे पास क्या है, मोमेंटम, यहाँ पे संवेग है। संवेग का क्या काम बताओ यहाँ पे यार, खुद बताओ संवेग का यहाँ पे काम है क्या। ठीक है, यहाँ पे पी प्रेशर है। यहाँ पे अगर बात करें यदि समीकरण नंबर तीन से आगे अपन थोड़ी सी कैलकुलेशन करी और किसी भी निकाय में अपन बात करते हैं, यदि we constant है हमारे पास, वी अगर हमारे पास कांस्टेंट है, आयतन हमारे पास कांस्टेंट है, तो डी वी का मान जीरो और इसका मान जीरो, तो आपने देखो डी क्यू बराबर डी यू हमने प्रूव कर दिया। तो डी क्यू बराबर डी you prove कर दिया। चलो मान ली इस बात को, तो थोड़ा सा नीचे अपन इसको कर दे तो पूरी कैलकुलेशन समझ में आ जाएगी हमारे।
ठीक है, तो यहाँ पे अपन ने क्या करा, यहाँ पे अपन ने ये करा कि हमारे पास देखो यहाँ पे इसके बाद हमने क्या करा, समीकरण दो से यहाँ पे हमने वैल्यू रखी सी वी बराबर डी यू डी टी, यहाँ पे वी आ जाएगा। उसके बाद हमने क्या करा कि हम जानते हैं, we know that, हम जानते हैं कि पी वी बराबर, हम गैस समीकरण से जानते हैं पी वी बराबर एन आर टी होता है, लेकिन अपन एक अणु के लिए बात करते हैं तो एन का मान एक हो जाएगा, तो पी वी बराबर आर टी, तो टी के सापेक्ष इसका अपन ने अवकलन किया कब, जब हमारे पास कोई निकाय में दाब का मान समान हो। ठीक है, तो हमने किया कि पी डॉट डी वी, तो यहाँ पे आ जाएगा P dot D V upon D T equal to R. तो हमने क्या देखा, पी डॉट डी वी बराबर आर डी टी, समीकरण पाँच इसको नाम दे दिया। समीकरण पाँच का जो मान है समीकरण तीन में पुट करा, पी डॉट डी वी की वैल्यू कितनी है, आर डॉट डी टी, तो यहाँ पे डी क्यू बराबर डी यू प्लस में आर डॉट डी टी। यहाँ पे अगर अपन टी डी टी का यहाँ पे भाग लगा दें तो यहाँ पे D Q upon D T, D U upon D T, तो D Q upon D T की समीकरण एक से वैल्यू क्या है, सी पी, और यहाँ पे समीकरण चार से इसकी वैल्यू कितनी है, सी वी और प्लस में आर, तो सी पी बराबर सी प्लस में आर और सी पी माइनस का सी इक्वल टू आर, ये हमारे पास क्या है, मेयर संबंध कहलाता है। तो यहाँ पे आपसे कई बार पूछ लिया जाता है कि मेयर संबंध क्या होता है, तो आपको बताना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो उसके बाद में अपन आगे चलते हैं और अपन आगे बात करते हैं इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत अपन किसमें, ऊष्माधारिता के अंतर्गत अपन बात करते हैं कि यदि किसी कण के लिए अपन बात करते हैं ऊष्माधारिता के लिए निकालते हैं, तो वहाँ पे अपन को उस कण के लिए, जैसे एक परमाणु अणु के लिए निकाला, द्विपरमाणु अणु के लिए निकाला, तो वहाँ पे अपन को तीन चार, आ, तीन चार पॉइंट है वो डिफाइन करने पड़ते हैं। कौन कौन से, एक तो अपने पास आंतरिक ऊर्जा को, एक हमारे पास स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, और हमारे पास दोनों जो ऊष्माधारिता है स्थिर आयतन और स्थिर दाब दोनों का अनुपात, यानी कि चार पॉइंट अपन को डिफाइन करने पड़ते हैं। तो आगे चलते हैं और उन चारों पॉइंटों को डिस्कस कर लेते हैं। चलो आगे चलते हैं भाई। अब देखो यहाँ पे किसी भी पार्टिकल के लिए यदि अपन हीट कैपेसिटी की बात करते हैं तो वहाँ पे अपन को ये चार पॉइंट डिफाइन करने पड़ेंगे। कौन कौन से? पहला जो पॉइंट है उसका नाम है आंतरिक ऊर्जा, तो पहले इसको डिफाइन करते हैं, उसके बाद में आगे के पॉइंट को परिभाषित अपन करेंगे। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला जो पॉइंट है उसका नाम है आंतरिक ऊर्जा, इंटरनल एनर्जी। तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो मैक्सवेल का नियम है, और मैक्सवेल ने यहाँ पे एक नियम दिया classicalphysics के अंतर्गत, जिसको कहते हैं अपन समविभाजन नियम, इक्वल पार्टीशन नियम का जो नियम है उसके अनुसार, उसके अनुसार किसके अनुसार, ऊर्जा के समविभाजन सिद्धांत के द्वारा। यानी कि हम बात करते हैं मैक्सवेल ने एक नियम दिया जिसको क्या कहते हैं अपन, उसको कहते हैं, ये सारी जो लैंग्वेज है बिल्कुल आपको प्रॉपर, बिल्कुल प्रॉपर आपको कहाँ मिलेगी, नोट्स में मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर लेना भाई टेलीग्राम चैनल से, बिल्कुल सेम टू सेम अपन जो करवा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे टेंशन लेने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे देखो किससे? ऊर्जा के समवितरण सिद्धांत से। ऊर्जा के समवितरण नहीं, समविभाजन, ऊर्जा के समविभाजन सिद्धांत से, जो कि मैक्सवेल भाई साहब ने समझाया था classicalphysics में। इसके अनुसार, इसके अकॉर्डिंग हमारे पास जो स्वतंत्रता की कोटि होती है उससे संबंधित ऊर्जा का जो मान होता है वो हाफ के टी होता है। यानी कि हमारे पास जो स्वतंत्रता की कोटि एफ होती है ना, स्वतंत्रता की कोटि से संबंध, संबंध, संबंध नहीं, संबद्ध, संबद्ध, उससे जुड़ी हुई संबद्ध ऊर्जा का जो मान होता है वो हमारे पास हाफ के टी होता है। यदि किसी निकाय के लिए स्वतंत्रता की कोटि एफ है, यदि किसी निकाय के लिए स्वतंत्रता की कोटि एफ है तो उस निकाय की जो आंतरिक ऊर्जा होगी वो क्या होगी? U is equal to F dot half K T. तो ये कहती है हमारी आंतरिक ऊर्जा। शानदार तरीके से समझ में आना चाहिए, बिल्कुल अल्टीमेट तरीके से, बिल्कुल शानदार तरीके से समझ, क्योंकि अपन बिल्कुल देखो एकदम स्लो। यहाँ पे आप क्या करोगे, अपन पढ़ो ना तो आप थोड़ी सी वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हो। क्यों? क्योंकि अपन पहले बिल्कुल स्लो बोल रहे हैं और अगर आप जल्दी कवर करना चाहते हो सिलेबस को तो काफ़ी अच्छे तरीके से आप यहाँ पे स्पीड को बढ़ा के कवर कर सकते हो। अन्यथा अगर आपको मज़ा आना चाहिए अगर समझने में तो आप स्पीड को नॉर्मली रखो तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं आंतरिक ऊर्जा को अपन यहाँ परिभाषित कर दिया। आंतरिक ऊर्जा क्या होती है? मैक्सवेल भाई साहब के नियम के अनुसार, यानी कि ऊर्जा के समविभाजन सिद्धांत के अनुसार किसी भी निकाय के लिए या किसी भी पार्टिकल के लिए स्वतंत्रता की कोटि से संबद्ध ऊर्जा हाफ के टी होती है। यानी कि अगर बात करें एफ हमारे पास स्वतंत्रता की कोटि किसी पार्टिकल के लिए, तो उसकी जो आंतरिक ऊर्जा होगी U equal to F dot half K T होगी। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास के क्या है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू आपको रट जानी चाहिए one point three eight into दस की पावर माइनस का तेईस जूल प्रति केल्विन। ठीक है, रट जानी चाहिए वैल्यू, रटे जानी चाहिए मतलब रट जानी चाहिए। अब देखो इसी प्रकार अपन किसी भी पार्टिकल के लिए ऊष्मा धारिता हीट कैपेसिटी में फर्स्ट पॉइंट डिफाइन करेंगे आंतरिक ऊर्जा। उसी प्रकार यहाँ पे अपन बात करते हैं सेकंड पॉइंट को डिफाइन करेंगे, यानी कि सेकंड पॉइंट जो होगा हमारा वो है स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता। क्या है? स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता।
स्थिर आयतन पर ऊष्मा धारिता, यानी कि यहाँ पे हमारे पास आयतन को हमने कांस्टेंट कर रखा है स्थिर आयतन पर। तो यहाँ पे अपन फॉर्मूला निकालते हैं स्थिर आयतन का, यानी कि सी वी का एक फॉर्मूला निकालते हैं। तो पर्टिकुलर फॉर्मूला निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, थोड़ा सा ध्यान से देखो। अगर आप, हमने यहाँ पे we know that, हम जानते हैं, we know that, हम जानते हैं, क्या जानते हैं हम, हम जानते हैं कि हमने यहाँ पे फॉर्मूला निकाला था किसका, स्थिर आयतन यानी कि सी वी का फॉर्मूला निकाला था। क्या निकाला था, डी यू अपॉन में डी टी निकाला था, जब हम, हमारे पास क्या था, वॉल्यूम कांस्टेंट था। हम जानते हैं कि हमारे पास देखो यू क्या है, हमारे पास आंतरिक ऊर्जा है और आंतरिक ऊर्जा का जो मान है F dot half K T हमने निकाल लिया है ऊपर, देख सकते हो आप। उसके बाद में हमने क्या करा, यहाँ पे वैल्यू रख दी। तो हमने क्या करा, देखो हमारे पास C V equal to, हम बात करते हैं यहाँ पे, तो डी अपॉन में डी टी और हमारे पास यू की वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी। कितना है हमारे पास, F dot half K T, और टी के हिसाब पे सीधी इसका अवकलन कर रहे हैं अपन, तो सी we equal to हमारे पास हाफ वन अपॉन टू किया जाएगा, ठीक है। लेकिन अपन बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे C V equal to F dot half K आ गया हमारे पास। अब देखो यहाँ पे यदि, यदि हमारे पास कोई निकाय है, यदि निकाय में हमारे पास एन क्या है, परमाणु उपस्थित हैं, परमाणु उपस्थित हैं, तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C V equal to F upon half N K हो जाएगा। और आपने ये फॉर्मूला पढ़ा हो अगर, N K is equal to N R, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा जहाँ तक मुझे लगता है ट्वेल्थ क्लास में। क्या है यहाँ पे, एन हमारे पास आवोगाद्रो संख्या है, के हमारे पास बोल्ट्जमान कांस्टेंट है, एन हमारे पास मोल है और आर हमारे पास गैस नियतांक है। तो ये फॉर्मूला अगर आपने पढ़ा हो तो सही बात है, नहीं पढ़ा हो तो कोई बात नहीं, पढ़ लो अब। एन के बराबर एन आर होता है, एन होती है हमारे पास आवोगाद्रो संख्या एन बराबर, के हमारे पास बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, एन हमारे पास नंबर ऑफ मोल, आर बराबर गैस नियतांक होता है। तो यहाँ पे देखो C V equal to F half N K की जगह रख सकते हैं अपन स्मॉल एन आर, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आराम से देख सकते हैं कि अगर अपन यहाँ से अपन क्या, यदि अपन बात करें, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो एन का मान यदि अपन एक ले लें, अर्थात मोल की जो संख्या है अगर अपन एक ले लें तो सी we equal to हमारे पास जो फॉर्मूला आ जाएगा वो बन जाएगा हाफ एफ आर बन जाएगा। यानी कि देखो जब अपन यहाँ पे देखो ये फॉर्मूले अपन यहाँ पे क्यों फाइंड कर रहे हैं, आपके दिमाग में सवाल आया यहाँ पे अपन ये फॉर्मूले क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि जब अपन एक परमाणु के लिए, द्विपरमाणु के लिए जब अपन ऊष्माधारिता हीट कैपेसिटी को परिभाषित करेंगे तो वहाँ पे अपन ये चार पॉइंट फाइंड करेंगे। तो वहाँ पे सीधा जब अपन आंतरिक ऊर्जा निकालेंगे ना तो वहाँ पे U equal to F dot half K T का उपयोग करेंगे। और वहाँ पे अगर अपन देखते हैं एक परमाणु के लिए स्वतंत्रता की कोटि तीन होती है, तो तीन रख देंगे, तो यहाँ पे वैसे वैल्यू निकाल देंगे सीधा। तो इसलिए अपन ये, ये फॉर्मूले यहाँ पे ड्राइव कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सी वी का जो फॉर्मूला आ गया अपने पास, हाफ एफ आर आ गया, इसको आप याद कर लेना क्योंकि अपन सीधा क्वेश्चन में इसका उपयोग करेंगे, समझ लो, ठीक है भाई, ठीक है, समझ में आ गया मेरे हिसाब से, कोई दिक्कत नहीं है आपके। आप चलते हैं आगे, आगे चलते हैं और अपन बात करते हैं हमारे पास से तीसरा जो पॉइंट है, तीसरा जो पॉइंट है उसका नाम है अपने पास स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, तो उसको भी निकालते हैं भाई। तो यहाँ पे अपन अब बात करते हैं किसकी, स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता। तो इसको कैसे निकालेंगे भाई, शानदार तरीके से निकालेंगे। हमने यहाँ पे फॉर्मूला पढ़ा था किसका, देखो सी पी माइनस का C V equal to R, ये हमने फॉर्मूला पढ़ा था मेयर संबंध में, ठीक है। तो यहाँ पे अपन को क्या निकालना है, स्थिर दाब पर, यानी कि देखो C P equal to C V plus में आर, ठीक है। और आपको पता है कि हमने ऊपर अभी सी वी की वैल्यू निकाली थी, कितनी निकाली थी, C V equal to half F R निकाली थी। तो यहाँ पे पुट कर दो भाई, पुट कर दो यहाँ पे, यानी कि half F dot R plus में आर है। यदि हमारे पास, यदि इसमें से अपन यहाँ पे आर बाई टू कॉमन लें तो कितना आएगा यहाँ पे, एफ प्लस में यहाँ पे कितना है, आर है, तो यहाँ पे simple R by two, R by two नहीं, यहाँ पे सिंपल टू आएगा, ठीक है। तो हमारे पास इस यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हुई, तो C P equal to R by two और एफ प्लस में टू यहाँ पे वैल्यू आ गई। अब कईयों को तो ये समझ में नहीं आया कि टू कहाँ से आया। अरे ध्यान से देखो, कैलकुलेशन करिए, कुछ नहीं करा। यहाँ पे क्या है भाई, देखो आर बाई टू था, यहाँ पे सिंपल क्या है हमारे पास आर है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन अंदर, तो देखो टू से मल्टीप्लाई करो तो हमारे पास वापस आर आ जाएगा। तो यार सिंपल सी कैलकुलेशन है ये तो, यार आप थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ, विवेक, विवेक का इस्तेमाल करो थोड़ा सा। तो यहाँ पे तीसरा पॉइंट हमारा क्लियर है, और तीसरा पॉइंट का जो फॉर्मूला है C P equal to R by two F plus में टू, ये याद रखो अपन सीधा एक परमाणु अणु के लिए, दो परमाणु अणु के लिए सीधा वैल्यू अपन लिखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन उसी प्रकार का फोर्थ पॉइंट की बात करते हैं, चौथे पॉइंट की बात करते हैं। तो यहाँ पे कौन सा चौथा पॉइंट, चौथा पॉइंट हमारा जो हमारी, जो हमारा स्थिर दाब है और स्थिर आयतन है, उन दोनों का अनुपात पढ़ेंगे अपन, यानी कि ऊष्मा धारिताओं का अनुपात, रेशियो ऑफ हीट कैपेसिटी। तो यहाँ पे देखो ऊष्मा धारिताओं का अनुपात, ऊष्मा धारिताओं का अनुपात, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, शानदार तरीके से समझ में आना चाहिए। एक एक चीज़ को, एक एक कॉन्सेप्ट को समझो यार। और देखो जब भी ये पढ़ो ना तो थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट होके पढ़ो। क्यों? क्योंकि देखो अगर आप थोड़ा सा भी कॉन्सेंट्रेट होके नहीं पढ़ते हो तो आपका जो देखो माइंड है वो डाइवर्ट होगा और ये सिंपल चीज़ें भी आपको समझ में नहीं आएगी। इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दे के पढ़ना। और, और यहाँ पे समझने की बात क्या है, बिल्कुल सिंपल चीज़ें हैं और बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ में अपन समझ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर अनुपात की अगर बात करें तो यहाँ पे देखो गामा से gamma is equal to C P upon में सी वी होता है। तो यहाँ पे देखो गामा अपन वैल्यू रखते हैं तो गामा इज इक्वल टू देखो सी पी की वैल्यू कितनी निकाली अपन ने, R by two F plus में टू अपॉन में सी वी की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन में टू एफ डॉट आर। तो यहाँ पे देखो अपन यहाँ पे आर से आर कैंसिल कर सकते हैं और टू से टू कैंसिल कर सकते हैं, अर्थात यहाँ पे अपन देखें तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी हमारे पास, हाँ यहाँ पे अपन देखो अगर देखें थोड़ा सा ध्यान से तो ये क्या है हमारे पास एफ प्लस में टू अपॉन में क्या है, एफ है। यहाँ पे अगर एफ का एफ में डिवाइड करते हैं वन प्लस में टू अपॉन में एफ, यानी कि हमारे पास जो गामा की वैल्यू आएगी ना वो हमारे पास आएगी वन प्लस में टू अपॉन में एफ आ गई। तो यानी कि हमें ये वैल्यू भी याद रखनी पड़ेगी। वैल्यू नहीं है, ये फॉर्मूला है। ये क्या है हमारे पास ऊष्माधारिताओं का जो अनुपात है उसका फॉर्मूला है वन प्लस में टू अपॉन में एफ। तो हमने यहाँ पे ऊष्माधारिता के कॉन्सेप्ट को समझा। वहाँ पे अपन ने क्या समझा, देखो वहाँ पे देखो सबसे पहले हमने समझा ऊष्माधारिता क्या होती है। उसके बाद में ऊष्माधारिता के बाद में हमने समझा कि स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, स्थिर आयतन पर, ठीक है। उसके बाद में हमने उस फॉर्मूले से हमने क्या निकाला, यहाँ पे सी पी माइनस का C equal to R Mayer संबंध निकाल दिया। उसके बाद में हमने क्या क्या करा कि हमने ऊष्माधारिता को निकाला, फिर उसके बाद में हम यहाँ पे स्थिर आयतन पर, फिर उसके बाद में स्थिर दाब पर, उसके बाद में यहाँ पे अपन ऊष्माधारिता का अनुपात निकाला। तो ये सब चीज़ें अपन को निकालनी पड़ेगी किसमें, अपन जब बात करेंगे सिंगल पार्टिकल के लिए, एक परमाणु के लिए, अणु के लिए, दो परमाणु अणु के लिए। तो अब देखो ये सारे अपन को याद होना चाहिए, उसके, उसके बाद ही अपन वहाँ पे निकाल सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपन यहाँ पे उसको निकालते हैं, फाइंड करते हैं एक परमाणु अणु के लिए, द्विपरमाणु अणु के लिए, त्रिपरमाणु अणु के लिए। तो सभी के लिए अपन बात करते हैं, फाइंड करते हैं क्या, स्वतंत्रता की कोटि फाइंड करते हैं। आपसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन इस प्रकार आएगा कि हमारे पास द्विपरमाणु के लिए, जैसे पूछ लिया जाए आपसे कि द्विपरमाणु अणु के लिए स्वतंत्रता की कोटि, ठीक है, और हीट कैपेसिटी, ऊर्जा धारिता मतलब ऊष्माधारिता, ऊष्माधारिता के कॉन्सेप्ट को समझाइए, चिरसम्मत कॉन्सेप्ट को समझाइए। तो वहाँ पे अपन क्या करना पड़ेगा, देखो स्वतंत्रता कोटि तो ज्ञात करनी पड़ेगी, उसके साथ साथ में हमारे पास देखो इस हमारे पास आंतरिक ऊर्जा, स्थिर दाब, स्थिर आयतन और ऊष्माधारिता का अनुपात भी साथ के साथ निकालना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं हम आगे और बात करते हैं एक परमाणु अणु के लिए सारी चीज़ों के लिए बात करते हैं। तो शानदार तरीके समझ में आएगा, बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ में देखो यार, ठीक है। तो बिल्कुल देखो यहाँ पे समझने लायक ऐसी कोई चीज़ है भी नहीं और इतनी हार्ड भी चीज़ आई भी नहीं है। और मैं कोई सी भी चीज़ हो अगर वो हार्ड भी होगी ना तो गारंटी है अपन उसको बिल्कुल सिंपल वे में समझेंगे। तो आ जाओ भाई फटाफट यहाँ पे और अपन यहाँ पे निकालते हैं फटाफट। देखो क्या करते हैं, एक परमाणु अणु के लिए सबसे पहले हम जानते हैं कि एक परमाणु अणु के लिए हमारे पास जो फॉर्मूला होता है एफ इज इक्वल टू, तो एफ इज इक्वल टू हमारे पास क्या होता है, थ्री एन माइनस का के होता है। तो आप बताइए यहाँ पे एफ इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री, यहाँ पे मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा वन और माइनस का जीरो। तो यहाँ पे एफ इज इक्वल टू थ्री, यानी कि स्वतंत्रता की कोटि हमारे पास एक परमाणु अणु के लिए तीन होती है, हमने निकाल भी रखी है पहले, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, तो आपसे देखो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछेगा। यहाँ पे एक परमाणु अणु के लिए स्वतंत्रता की कोटि को परिभाषित करो, उसके बाद में यहाँ पे हीट कैपेसिटी यानी कि ऊष्माधारिता के चिरसम्मत अवधारणा को समझाइए। तो आपको वहाँ पे फिर देखो वही चारों पॉइंट निकालने पड़ेंगे। यानी देखो सबसे पहले अपना आता है आंतरिक ऊर्जा, और सिंपल अगर आपसे एग्जाम में अगर एक नंबर में इस प्रकार पूछ लिया जाए कि देखो किसी एक परमाणु अणु के लिए आंतरिक ऊर्जा ज्ञात करो, एक परमाणु अणु के लिए स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता गणना करो, तो इस प्रकार भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले बात करते हैं अपन आंतरिक ऊर्जा की, इंटरनल एनर्जी की। तो आंतरिक ऊर्जा का जो फॉर्मूला है आपको याद होना चाहिए, सिंपल जो मैंने आपको करवाया था, U is equal to F dot, देखो समय के साथ में सारे याद हो जाएंगे, बस बस प्रैक्टिस साथ के साथ होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो हमारे पास एफ इज इक्वल टू कितना है तीन, तो you is equal to हमारे पास कितना आ गया थ्री बाई टू के टी। पहला पॉइंट क्लियर। सेकंड पॉइंट की बात करते हैं, हमारे पास था स्थिर आयतन पर, तो स्थिर आयतन की बात कर लेते हैं भाई, क्या दिक्कत है। स्थिर आयतन पर ऊष्माधारिता, ऊष्माधारिता, तो स्थिर आयतन पर बात करते हैं तो आप जानते हैं कि सी वी का जो फॉर्मूला आपने निकाला था वो निकाला था F dot one upon two R निकाला था, आर था भाई, आर के नहीं था, आर था, वन अपॉन टू are था। तो आपको पता है यहाँ पे सी वी इक्वल टू यहाँ पे तीन, यहाँ पे देखो कितना है, यहाँ पे अपन बात करते हैं हमारे पास यहाँ पे एफ बराबर कितना है तीन है, तो रख दो वैल्यू, क्या हो जाएगा थ्री बाई टू आर, ख़त्म। दूसरा पॉइंट भी ख़त्म, ठीक है। तीसरे पॉइंट की बात करते हैं अपन, यहाँ पे क्या है हमारे पास, हाँ स्थिर दाब की बात करते हैं, तो स्थिर दाब पर ऊष्माधारिता, बिल्कुल सिंपल पॉइंट है यार, देखो इनमें अपन को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, फॉर्मूला याद होना चाहिए भाई आपको। सी पी इक्वल टू हमारे पास क्या फॉर्मूला आया था आपको पता होना जरूरी है यहाँ पे। तो सी पी इक्वल टू आया था हमारे पास आर बाई टू, आपको याद हो तो कितना आया था R by two, F plus में टू आया था। तो यहाँ पे एफ ऑफ कितना है हमारे पास तीन है, तो हमारे पास कितनी वैल्यू हो जाएगी सी पी इक्वल टू हमारे पास देखो तीन और दो पाँच, यानी कि पाँच बटे दो आर. खत्म, खत्म है पॉइंट, बिल्कुल खत्म है यार। उसके बाद में यहाँ पे देखो अपना जो एक पॉइंट था, क्या था, एक पॉइंट था हमारे पास, आ, वो था हमारा क्या, इसका जो चौथा पॉइंट था वो हमारे पास था किसके लिए, ऊष्मा धारिताओं का अनुपात था, वो हीट कैपेसिटी का रेशो था, ऊष्मा धारिताओं, धारिताओं का अनुपात, अनुपात, ठीक है। तो ऊष्मा धारिता का अनुपात कितना आया हमारे पास, यह आया था हमारे पास देखो गामा is equal to अपन बात करते हैं वन प्लस में टू अपॉन में एफ था, और एफ is equal to हमारे पास तीन है, तो यानी कि देखो gamma is equal to one plus में टू अपॉन में थ्री, यहाँ पे एलसीएम ले लिया अपन ने तो कितना हो जाएगा देखो पाँच बटे तीन हो जाएगा, ठीक है, यानी कि वन पॉइंट सिक्स इस प्रकार कुछ वैल्यू आ जाएगी। तो यानी कि देखो इस प्रकार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में और इस प्रकार आपको आंसर देना पड़ेगा। इसी प्रकार देखो अपन यहाँ पे लगे हाथ देखो द्विपरमाणु अणु के लिए बात कर लेंगे, फटाफट कर लेते हैं भाई, हमारा जो काम है आज का वहाँ तक रहेगा। अपन यहाँ पे द्विपरमाणु अणु के लिए बात करेंगे, त्रिपरमाणु अणु के लिए बात करेंगे, जल्दी कर लेते हैं भाई। देखो देखो द्विपरमाणु अणु के लिए बात करते हैं तो द्विपरमाणु अणु के लिए तो यहाँ पे अपन स्टार लगा देते हैं भाई, नया टॉपिक पढ़ रहे हैं अपन, ये हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे द्विपरमाणु अणु के लिए बात करते हैं तो सबसे पहले अपन बात करते हैं हमारे पास से degree of freedom F is equal to क्या होता है हमारे पास थ्री एन माइनस का के। यहाँ पे आपको पता है कि हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको पता है एन बराबर दो है और के बराबर हमारे पास एक है, तो एफ is equal to हमारे पास थ्री इंटू टू माइनस का वन यानी कि पाँच माइनस का वन यानी कि एफ बराबर चार। अरे भाई तीन दूनी छः होते हैं, तो तीन दूनी छः और हमारे पास छः में से गए तो पाँच, ठीक है, यानी कि एफ बराबर हमारे पास पाँच आ गया। आ जाओ भाई, आ जाओ भाई, सबसे पहले पॉइंट आता है हमारा आंतरिक ऊर्जा का। तो आंतरिक ऊर्जा का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपको पता होना जरूरी है, U equal to F dot half K T होता है। तो यहाँ पे देखो you equal to हमारे पास पाँच बटे दो के टी हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे बात करते हैं सेकंड हाँ स्थिर आयतन का, बिल्कुल सिंपल है एकदम यार, एकदम सिंपल है। स्थिर आयतन की बात करते हैं तो यहाँ पे देखो C V is equal to हमारे पास फॉर्मूला होता है एफ डॉट हाफ आर. तो देखो यहाँ पे C V equal to F का मान कितना है, पाँच है, तो पाँच बटे दो आर, खत्म। तीसरा इसके नीचे कर लेते हैं थोड़ा सा, इसको नीचे कर लेते हैं अपन, यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पे देखो तीसरा जो पॉइंट है हमारा वो क्या है, स्थिर आयतन।
नहीं स्थिर दाब। तो C P is equal to हमारा जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, R by two F plus में टू। तो यहाँ पे C P is equal to देखो आर का यहाँ पे कितना, एफ का मान कितना है पाँच, पाँच दो सात, तो सात बटे दो आर, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं रेशियो की, अनुपात की बात कर लेते हैं। चौ-, चौथा पॉइंट है अनुपात। तो अनुपात बात करते हैं यहाँ पे देखो गामा is equal to हमारे वन प्लस में टू अपॉन में एफ होता है। तो देखो गामा वन प्लस में टू अपॉन में फाइव आएगा, तो गामा is equal to कितना जाएगा हमारे पास, गामा is equal to निकाल लो भाई, क्या दिक्कत है, पाँच दो सात, सात बटे पाँच, ये आंसर है। तो देखो एक परमाणु अणु के लिए और द्विपरमाणु अणु के लिए अपन ने यहाँ पे स्वतंत्रता की कोटि को ज्ञात कर लिया, आंतरिक ऊर्जा, स्थिर आयतन, स्थिर दाब और अनु उसका रेशो यानी कि उनका दोनों का अनुपात अपन ने ज्ञात कर लिया। इसी प्रकार देखो अपन बात करते हैं तो आप त्रिपरमाणु अणु के लिए ज्ञात कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे त्रिपरमाणु अणु में आपको पता है कि दो यहाँ पे केस बनेंगे। एक तो बात करते हैं हमारे पास जब के हमारे पास बंधों की संख्या क्या बनती है, दो बनती है और बंधों की संख्या तीन बनती है। तो एक बार निकाल लेते हैं एक बार ना। तो यहाँ पे देखो एक परमाणु अणु के लिए और द्विपरमाणु अणु के लिए तो आपको मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं अपन यहाँ पे किसके लिए, त्रिपरमाणु अणु के लिए, त्रिपरमाणु अणु के लिए बात करते हैं अपन यहाँ पे। अब आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, फटाफट आ जाओ, त्रिपरमाणु अणु के लिए बात करते हैं। और यहाँ पे आपको पता है, यहाँ पे आपको पता है कि हमारे पास दो केस फाइंड होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले केस की बात करते हैं, हमारे पास देखो ये है, यानी कि हमारे पास स्ट्रक्चर क्या बनेगी, एक तो ये बनेगी, यानी कि यहाँ पे अपन बात करते हैं, देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे एन बराबर कितनी है, तीन है, के बराबर हमारे पास कितना है, दो है। तो यहाँ पे देखो F is equal to three N minus का के, फटाफट देखो भाई, एफ is equal to तीन इंटू तीन माइनस का दो, तो नौ में से दो गए तो सात, ठीक है, यानी कि एफ ऑफ कितना आ गया, सात आ गया। उसी प्रकार दूसरी की बात करते हैं, अर्थात स्ट्रक्चर ये बनेगी, इस प्रकार बनेगी, चक्रीय स्ट्रक्चर बनेगी, यानी कि चक्रीय बनेगी, रेखीय नहीं अरेखीय बनेगी। तो चक्रीय के लिए बात कर लेते हैं भाई, देखो ठीक है, तो यहाँ पे देखो एन का मान तो तीन है और के का मान कितना है, तीन है भाई यहाँ पे। तो भाई देखो हम जानते हैं F is equal to three N minus का के, एफ ऑफ क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो F is equal to three minus का three minus three into three minus का थ्री, तो नौ माइनस से कितने गए तो छः आ जाएगा, एफ बराबर छः। डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट हो चुकी है। बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, क्या है हमारे पास फर्स्ट पॉइंट, हाँ आंतरिक ऊर्जा का पॉइंट है। तो आंतरिक ऊर्जा क्या कहती है हमारी, आंतरिक ऊर्जा, ठीक है, you is equal to यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास हाफ एफ के टी, ये हमारे पास है, यानी कि हमारे पास जो आंतरिक ऊर्जा का जो फॉर्मूला है आपको पता है हमारे पास कितना है, एफ हाफ के टी। तो आपको पता है you is equal to हमारे पास एफ का मान कितना है, सात है, तो सात बटे दो के टी, खत्म। उसी प्रकार फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे आंतरिक ऊर्जा का, तो U equal to हमारे पास कितना है, हाफ एफ के टी, तो U equal to half F का मान कितना है सिक्स, तो छः अपॉन में के टी, खत्म। सेकंड पॉइंट की बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे बात करते हैं, देखो सेकंड पॉइंट हमारा क्या है, सेकंड पॉइंट है हमारे पास स्थिर आयतन, स्थिर आयतन। फटाफट बोलो formula, C V equal to हमारे पास कितना आ जाएगा, सी we equal to हमारे पास, देखो ध्यान से देखो यहाँ पे half F dot R, C V equal to half F का मान कितना है यहाँ पे सेवन डॉट आर, यानी कि सेवन बाई टू आर, ठीक है। यहाँ पे इसी प्रकार सेकंड बात करते हैं स्थिर आयतन पर, तो स्थिर आयतन पर कितना आ जाएगा हमारे पास सी we equal to देखो हाफ और कितना आ जाएगा एफ का मान वही कितना है छः है, तो छः हमारे पास सिक्स आर हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा यानी कि थ्री आर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। उसके आगे अपन बात करें, देखो बिल्कुल सिंपल है यार, इसमें मतलब दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, आप खुद देख सकते हो। थ्री क्या है हमारे पास, स्थिर आयतन, स्थिर आयतन हो गया, स्थिर दाब, तो स्थिर दाब के लिए बात करते हैं तो यहाँ पे देखो स्थिर दाब हमारे सी पी इक्वल टू हमारे पास कितना आता है R by two F of plus two, ठीक है। यहाँ पे देखो सी पी इक्वल टू हमारे पास आर अपॉन में टू, एफ का मान कितना आ जाएगा हमारे पास सात प्लस में दो नौ, तो नौ बटे दो आर, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं स्थिर दाब की, तो स्थिर दाब हमारे पास आएगा क्या, तीसरा पॉइंट है, आ, वो आएगा सी पी इक्वल टू हमारे पास R by two, F plus में क्या है टू है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखो आर बाई टू और एफ का मान सिक्स प्लस में टू एट, तो यहाँ पे आ जाएगा C P equal to eight by two R यानी कि फोर are, ठीक है, खत्म। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं चौथे पॉइंट की, आखिरी पॉइंट की। तो चौथा पॉइंट हमारा क्या कहता है gamma, gamma is equal to आपको पता है क्या होता है, वन प्लस में एफ ऑफ टू, यानी कि वन प्लस में एफ क्या है हमारे पास, एफ हमारे पास है सात, सात बटे दो, ठीक है। यानी कि बात करते हैं यहाँ पे, ये तो है फॉर्मूला भाई, फॉर्मूला यही है क्या, चेक कर लो एक बार, नहीं नहीं गलत है भाई फॉर्मूला, गलत फॉर्मूला है, टू अपॉन में है एफ, ठीक है। तो यानी कि देखो टू हमारे पास ऊपर और अपॉन में सात आएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा देखो सात क्या हो जाएगा सात दो नौ बटे सात आंसर। उसके बाद में यहाँ पे चौथा पॉइंट बात करते हैं गामा इक्वल टू क्या हो जाएगा वन प्लस में टू अपॉन में एफ, तो यहाँ पे कितना है देखो वन प्लस में टू अपॉन में सिक्स है, तो सिक्स और टू एट अपॉन में सिक्स कितना हो जाएगा यहाँ पे दो चार आठ दो तीन छः, यही हो जाएगा आंसर। तो कितना आसान है यहाँ पे अपन आराम से देख सकते हैं, बिल्कुल शानदार तरीके से त्रिपरमाणु अणु में देख सकते हैं, द्विपरमाणु अणु में और सिंगल एक परमाणु अणु में यहाँ पे इस प्रकार अपने हित कैपेसिटी को परिभाषित कर सकते हैं और ये चारों पॉइंट आपको निकाल सकते हैं। दो नंबर का सवाल आपके पक्का हो गया मेरे हिसाब से। तो अब बात करते हैं अपन अगले लेक्चर में बात करेंगे, देखो ये अब, अब नहीं करेंगे।
अब नहीं करेंगे, अगले लेक्चर में बात करेंगे। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बता दूं, अपन बात करेंगे हमारे पास देखो द्विपरमाणु अणु के लिए ऊष्माधारिता की बात करेंगे। द्विपरमाणु अणु के अंतर्गत, द्विपरमाणु जो हमारा अणु है उसके अंतर्गत अपन ऊष्माधारिता को, हीट कैपेसिटी को बिल्कुल डिटेल से बात करेंगे और शानदार तरीके से। और मतलब वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कौन सा? द्विपरमाणु के अणु के लिए, द्विपरमाणु अणु के लिए क्या करेंगे अपन, द्विपरमाणु अणु के लिए बात करेंगे ऊष्माधारिता को, हीट कैपेसिटी को, ऊष्माधारिता, ऊष्माधारिता को अपन बात करेंगे। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से सवाल आएगा, गारंटी है। तो द्विपरमाणु अणु के लिए अपन कल बात करेंगे। और ऊष्माधारिता का शानदार टॉपिक है, अल्टीमेट टॉपिक है और पढ़ना जरूरी है, ठीक है। और देखो सबसे बड़ी बात क्या है कि देखो अपन क्या करेंगे, ये अपना नए पैटर्न मैं यूज लेने वाला हूँ क्या कि देखो हम हफ्ते में एक दिन छुट्टी रखा करेंगे, क्योंकि देखो मैं संडे को अपलोड करता हूँ वीडियो, सोमवार को भी करता हूँ, ठीक है, मतलब यहाँ पे सातों दिन करता हूँ। तो यहाँ पे क्या है कि मैं संडे को ब्रेक दूंगा, संडे को वीडियो नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्यों? क्योंकि देखो अपन जितना भी कवर करते हैं सोमवार से लेकर शनिवार तक, मंडे से लेकर सैटरडे तक जितना भी अपन कवर करते हैं, अगर जो बंदा पढ़ता है वास्तव में उसको क्या है कि देखो रिवीजन करने में प्रॉब्लम आती है संडे को, क्योंकि यदि मैं संडे को भी अगर वीडियो डालता हूँ तो भाई वो फिर संडे का रिवीजन कब करेगा बताओ। तो एक दिन तो चाहिए रिवीजन करने के लिए। अब आपके हिसाब से आप कोई सा भी दिन रिवीजन के लिए क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से Sunday is the best day, because you know that इस दिन क्या है कि देखो हमारे पास सभी की छुट्टी रहती है और हमें ये फील होता है अंदर से कि हाँ भाई आज सभी की छुट्टी है और अपन भी छुट्टी होनी चाहिए, अपन भी छुट्टी होनी चाहिए, यानी कि आज अपन क्लास नहीं लेंगे। तो उससे क्या है, दिमाग को संतुष्टि मिलती है, आराम मिलता है और एक रेस्ट मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे संडे को अपन ऑफ रखा करेंगे। और संडे को क्या है कि आप पे जितना भी अपन कवर करते हैं मंडे से लेकर उस प्रकार आप एक देखो यहाँ पे मैं एक बात कर रहा टाइम टेबल की, एक टाइम टेबल मैं बनाऊंगा और वो संडे को मैं वो टाइम टेबल अपलोड कर दूंगा। वो टाइम टेबल ये रहेगा कि अपन किस प्रकार यहाँ पे bsc में पढ़ें, किस प्रकार यहाँ पे अपन को पढ़ना चाहिए और यहाँ पे कैसे क्या पढ़ाएं पढ़े अपन, ठीक है। तो वो सब मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार आपको पढ़ना चाहिए एग्ज़ाम। अब देखो एग्ज़ाम हमारे समीप है, एक से डेढ़ महीना हमारे एग्ज़ाम का रह गया है। तो आप देख सकते हो कि हमारे एग्ज़ाम अप्रैल के फर्स्ट वीक तक स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप देख सकते हो कि हमारे पास टाइम नहीं बचा है अब। तो किस प्रकार हमारे पास एक से डेढ़ महीना बचे जब एग्ज़ाम को, तो किस प्रकार स्टडी करनी चाहिए, कैसे क्या आपको परसेंटेज बनानी चाहिए, इस प्रकार बन सकती है। तो आप एकदम बिल्कुल सटीक टाइम टेबल मैं आपको बताऊंगा, लेकिन थोड़ा इंतज़ार करिए संडे तक का। और संडे को मैं बता दिया आपको क्लास ऑफ रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अपन अगले दिन बात, अगले दिन बात करेंगे किसकी, द्विपरमाणु यानी कि टू एटॉमिक परमाणु में, यानी कि हमारे पास द्विपरमाणु अणु के अंदर बात करते हैं उष्मा धारिता को, हीट कैपेसिटी को बात करेंगे, ठीक है। शानदार टॉपिक है, अल्टीमेट टॉपिक है, पढ़ना जरूर, ठीक है। यहाँ तक आपको रिवीजन करना है। और देखो अपन ने यूनिट नंबर उसको कंप्लीट कर दिया है फोर्थ को, तो आप साथ के साथ उसका रिवीजन करिए, क्योंकि अब टाइम नहीं बचा है कि अपन उसको बाद में रिवीजन करें। साथ के साथ लेके चलो, संडे का टाइम क्यों दे रहा हूँ आपको भाई, उसका रिवीजन कर लो, क्यों रिवीजन कर लो आप उसका, और शानदार उसको साथ के साथ रखो, उसको साथ के साथ याद रखो। यानी कि देखो फोर्थ यूनिट को आठ नंबर पक्के करते चलो, उसके साथ में इसको भी याद करते चलो, यानी कि इसको भी आते साथ साथ हो जाएगा और हमारे पास जो नंबर है वो पक्के होते चलेंगे, ठीक है। अब मिलते हैं, अब अब मिलते हैं कब, कल मिलते हैं, ठीक है।